Hello everyone, welcome to my channel Gautamonlinestudy. तो आज आपको इस वीडियो में हम हिंदी व्याकरण के क्वेश्चन साथ ही साथ पेडोगॉजी के क्वेश्चन आपको कराने वाले हैं। तो लास्ट वीडियो को देखिएगा, इसमें आपको डिटेल्ड मिलने वाला है। जितने क्वेश्चंस करेंगे हम सभी का डिटेल्ड आपको एक्सप्लेन के साथ कराया जाएगा। ये आपके मॉडल पेपर के टाइप के मिलेंगे, ठीक है। ये हमारा फर्स्ट मॉडल पेपर है, तो सभी सीरीज़ को ज़रूर देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है हमारा नवरात्र। नवरात्र में कौन सा समास है? जो भी इसका राइट होगा उसको हम डिटेल्ड आपको एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। तो देखिए, नवरात्र में कौन सा समास है? नवरात्र में जो समास है आपका द्विगु समास। क्या हो जाएगा? द्विगु समास। द्विगु समास इसका आपका राइट आंसर है। अब हम बात करें द्विगु समास की, तो जिस कर्मधारय समास का पहला पद जो आपका संख्या बोधक हो, यानी कि पहला पद जो हो संख्या के रूप में हो, संख्या का बोध करे, वह आपके द्विगु समास कहलाता है। और ध्यान दीजिएगा, द्विगु समास दो प्रकार के होते हैं, समाहार द्विगु और उपपद प्रधान द्विगु। जैसे कि एग्जाम्पल में अगर हम बात करें, कोई भी एग्जाम्पल दे दे, जैसे कि त्रिनेत्र दे दिया, तीन नेत्रों का समाहार, इसका हो जाएगा विग्रह। और त्रिनेत्र तीन संख्या का बोध हो रहा है, तो ये आपका क्या हो जाएगा? द्विगु समास हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से जैसे अष्ट धातु हो गया, आठ धातुओं का समाहार, इसका विग्रह हो गया अष्ट धातु का, और आठ जो है आपका संख्या का बोध हो रहा है, तो आपका क्या हो जाएगा? द्विगु समास, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट का आपका करेक्ट आंसर होगा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेकंड। सेकंड क्वेश्चन देखें, उल्लास। उल्लास का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? उल्लास का संधि विच्छेद जो हो जाएगा आपका क्या होगा? सी, उत प्लस लास। सी आपका इसका करेक्ट आंसर है, ऑप्शन सी, उत प्लस लाश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से देशज शब्द को चुनना है आपको। देशज शब्द, देशज शब्द क्या होते हैं, हमने इसके बारे में आपको डिटेल्ड बताया है, ठीक है। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, देख लीजिएगा। तो देशज शब्द इसमें से आपको बताना है। तो देशज शब्द इसमें से क्या है? गड़बड़। क्या हो जाएगा? गड़बड़, ऑप्शन बी, गड़बड़ एक आपका देशज शब्द है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन फोर। फोर क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में से संयुक्त स्वर कौन सा है? संयुक्त स्वर आपको बताना है इनमें से कौन सा है। इनमें से जो संयुक्त स्वर है आपका कौन सा है? औ। औ आपका संयुक्त स्वर है, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन फोर का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन फाइव।
फाइव क्वेश्चन है हमारा, तुम, वह और मैं पिकनिक मनाने जाएंगे, यह वाक्य किस वचन में है? बहुवचन, द्विवचन, एक वचन या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए तुम, वह और मैं, एक तरह से क्या है, बहुत सारे लोग, तो क्या हो जाएगा? बहुवचन हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन सिक्स। सिक्स क्वेश्चन है हमारा, कागा, इसका तद्भव शब्द का तत्सम रूप क्या हो जाएगा? तत्सम तद्भव, इसका भी हमने आपको डिटेल क्लास कराया है, जरूर देख लीजिएगा वीडियो को। तो कागा तद्भव शब्द का जो तत्सम रूप क्या हो जाएगा? हो जाएगा आपका काक, तत्सम रूप काक, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन सेवन, मुनिवर, मुनिवर में कौन सा समास होगा? मुनिवर, मुनिवर में जो समास है आपका कौन सा समास होगा इसमें? तो इसमें अगर आपने किया सी, कर्मधारय समास। कर्मधारय समास क्या होता है, एक एक समास को हम जानेंगे, डिटेल देखिएगा। देखिए, जिस तत्पुरुष समास के समस्त पद समान रूप से प्रधान हो तथा विशेष विशेषण भाव को प्राप्त होते हैं, उनके लिंग वचन भी समान हो, वहां पे क्या होता है आपका? कर्मधारय समास होता है। अब हम बात करें कर्मधारय समास कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं, विशेषण पूर्वपद, विशेष पूर्वपद, विशेष विशेष ऋणोभय पद और आपके विशेष उभय पद। ये आपके चार टाइप होते हैं आपके कर्मधारय समास। कितना डिटेल्ड आपको कोई भी नहीं बताने वाला। तो यहाँ पे अगर हम बात करें इसके एग्जाम्पल की, तो नरसिंह हो गया, इसका विग्रह क्या हो जाएगा नरसिंह का? नर में सिंह के समान। चरण कमल हो गया, चरण कमल के समान। ठीक है, तो ये आपका क्या राइट आंसर होगा इसका? सी, मुनिवर क्या हो जाएगा? कर्मधारय समास। अब देखिए इसमें अगर हम बात करें तत्पुरुष समास की, तत्पुरुष समास, तत्पुरुष समास का अंतिम पद प्रधान होता है। ऐसे समास में प्राय प्रथम पद जो होते हैं विशेषण तथा द्वितीय जो पद होता है विशेष होता है, और द्वितीय पद के विशेष होने के कारण समास में इसकी प्रधानता होती है। और ऐसे समास तीन प्रकार के हैं। तत्पुरुष जो आपके वैसे जो आपका समास होता है तीन प्रकार के, तत्पुरुष, कर्मधारय तथा द्विगु समास। और तत्पुरुष समास के छह भेद होते हैं, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण, ये सब क्या है? ये तत्पुरुष समास के। अब जैसे तत्पुरुष समास के अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो शत्रुधन हो गया, शत्रु को मारने वाला, माखन चोर हो गया, माखन को चुराने वाला, कट फोड़वा हो गया, काठ को फोड़ने वाला। तो इस तरह से आप देखेंगे तत्पुरुष समास। अव्ययीभाव समास की अगर हम फास्टली बात करें अव्ययीभाव समास की, तो जिस समासिक पद का पूर्व पद प्रधान हो तथा समासिक पद अवयव हो, उसे हम अव्ययीभाव समास कहते हैं। ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल देखें, प्रतिदिन, प्रतिदिन हर दिन, फिर आपके हो गया आमरण हो गया, यथासंभव हो गया, ठीक है, यथासंभव, फिर आपके भरपेट, अनुकूल, ये सब कुछ हो गया आपका अव्ययीभाव। अब द्विगु समास की अभी हमने प्रीवियस क्वेश्चन में बात की, तो ये सभी कोई ऑप्शंस को हम एनालिसिस करते हुए चल रहे हैं। क्वेश्चन एट देखिएगा, एट क्वेश्चन देखिए, नाक में दम कर देना मुहावरे का अर्थ बताना है आपको। तो नाक में दम कर देना मुहावरे का जो अर्थ इसमें से हो जाएगा, क्या हो जाएगा?
ऑप्शन डी, ऑप्शन डी यहां पे आपका राइट आंसर होगा, नाक में दम कर देना, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखिए, यहां पे आपको क्वेश्चन एट का ऑप्शन थोड़ा सा चेंज कर लेना है, जो इसका राइट आंसर यहाँ पे ए किया गया है, यहाँ पे आपका डी करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नाइन। नाइन क्वेश्चन क्या है हमारा, सभा कौन सी संज्ञा है? सभा कौन सी संज्ञा है? तो सभा इनमें से है आपकी समूहवाचक संज्ञा। सभा जो है समूहवाचक संज्ञा, एक ग्रुप है आपकी सभा, तो समूहवाचक संज्ञा। टेन क्वेश्चन देखिएगा, उस वाक्य का चयन करना है जो अशुद्ध है, इनकरेक्ट आपको बताना है इनमें से। तो वह वाक्य हो जाएगा गीता सबसे श्रेष्ठतम ग्रंथ है, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन इलेवन, अर्थ की दृष्टि से वाक्य के कितने भेद होते हैं? अर्थ की दृष्टि से वाक्य के कितने भेद होते हैं? आठ, ऑप्शन बी आठ भेद होते हैं। ट्वेल्व क्वेश्चन है, मेघा शब्द किस विशेषण, इसका जो विशेषण बनेगा क्या हो जाएगा मेघा शब्द से? इसका जो विशेषण बनेगा वह बनेगा आपका मेघावी, ऑप्शन सी मेघावी बनेगा। अगला क्वेश्चन देखिए थर्टीन क्वेश्चन, जय, जय का विलोमार्थी क्या हो जाएगा? जय का विलोम, जय का विलोम हो जाएगा आपका पराजय, ऑप्शन सी। फोर्टीन क्वेश्चन देखिएगा, कौन सा शब्द में इसमें अनुनासिकता है? कौन से शब्द में अनुनासिकता है? डी सौंपना, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन, रवि तनया, रवि तनया शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? रवि तनया शब्द का जो पर्यायवाची शब्द हो जाएगा Kalindi, option D Kalindi. Next question देखिए सिक्सटीन, वृद्धि, वृद्धि का विलोम क्या हो जाएगा? वृद्धि का विलोम बताना है। अब वृद्धि का विलोम यानी कि हास, ठीक है, अगर किसी का वृद्धि होता है तो उसका जो विलोम हो जाएगा वो आपका जैसे हास दे गया तो इसका जो विलोम हो जाएगा वृद्धि हो जाएगा, ठीक है, तो आपका सी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवनटीन, जिसे देखो वही खुश है वाक्य में जिसे और वही कौन सा सर्वनाम है? बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है, क्या? संबंधवाचक सर्वनाम, ऑप्शन बी। एटीन क्वेश्चन देखिएगा, व्याकरणिक रूप से शुद्ध वाक्य कौन सा है? व्याकरण के रूप से शुद्ध वाक्य इनमें से कौन सा है? व्याकरण के रूप से अगर हम देखें शुद्ध वाक्य तो डॉक्टर साहब ने आपको बुलाया है, यहाँ पे सी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
नाइनटीन क्वेश्चन देखिए, जिन्हें ढूंढा तिन पाइया गहरे पानी पैठ, इस कहावत का सही अर्थ क्या है? जिन्हें ढूंढा तिन पाइया गहरे पानी पैठ, इस कहावत का जो सही अर्थ हो जाएगा इसमें से ऑप्शन सी। ट्वेंटी क्वेश्चन देखिएगा, जिसे बुढ़ापा ना आए उसके लिए एक शब्द बताना था तो आपको हो जाएगा अजर। ट्वेंटी वन क्वेश्चन, फूल, इनमें कौन सी संज्ञा है? फूल में कौन सी संज्ञा हो जाएगी? जातिवाचक, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी टू क्वेश्चन देखिए, ईमानदारी, इनमें कौन सी संज्ञा है? ईमानदारी, ईमानदारी में आपका हो जाएगा भाववाचक, एक भाव प्रतीत होता है, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन देखिएगा, लंबोदर, इनमें कौन सा शब्द है? करेक्ट आंसर आना चाहिए आपका, क्योंकि ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया है, ठीक है। तो लंबोदर, इनमें कौन सा शब्द हो जाएगा? योग रूढ़, योग रूढ़ शब्द है आपका लंबोदर में, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन देखिए, सोना, इनमें कौन सी संज्ञा है? सोना में जो संज्ञा आपके द्रव्यवाचक, द्रव्यवाचक, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है मैं, इनमें कौन सा पुरुष है? अगर आपने किया ऑप्शन है उत्तम पुरुष तो आपका राइट आंसर है उत्तम पुरुष। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स, आप, इनमें कौन सा सर्वनाम है? आप, आप में निश्चयवाचक, ऑप्शन ए। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन देखिए, पुष्प, इनमें कौन सा शब्द है? पुष्प में तत्सम, देशज, विशेषज, तद्भाव, कौन सा शब्द है आपका इनमें पुष्प में? तो इसमें हो जाएगा तत्सम, ऑप्शन ए। ट्वेंटी एट क्वेश्चन देखिएगा, ख्याल, यह कौन सा शब्द है? ख्याल, तद्भव, विदिशज, देशज, कैसा शब्द है? ख्याल, ख्याल हो जाएगा आपका विदेशज, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट एंड ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन देखिएगा, पवर्ग, पवर्ग का उच्चारण स्थान कौन सा है? ओष्ठ, कौन सा है? ओष्ठ, पवर्ग का उच्चारण स्थान, उच्चारण जब करेंगे आप पवर्ग, क्या हो जाएगा? ओष्ठ। नेक्स्ट एंड लास्ट थर्टी, तेंदुआ, इनमें कौन सा शब्द है? देशज, तत्सम, विदेशज, कौन सा शब्द है आपके तेंदुआ में?
राइट आंसर हो जाएगा देशज तेंदुआ, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थे हमारे मॉडल पेपर फर्स्ट के क्वेश्चन, थर्टी क्वेश्चन हमने डिस्कस किए। कुछ क्वेश्चन का हमने आपको डिटेल भी बताया जो अभी इस टाइम पे बताया जा सकता था। तो इसी तरह से आपको ये मॉडल पेपर अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट में जरूर बताएं सभी क्वेश्चंस को करने के बाद आपने कितने करेक्ट किए। आपको ये मॉडल पेपर कंटिन्यू चाहिए तो कमेंट में जरूर बताएं। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ। Thank you.